दोस्तों, जब से बायकॉट गैंग ने पठान को बायकॉट करने में नाकाम हो गए, उसके बाद अलग-अलग तरीके से आजमा करके पठान को एक दूसरे के साथ गिराना चाहते हैं। कभी नज़र आता है कि शाहरुख खान ने ये बयान दिया, कभी नज़र आता है कि दीपिका ने ये बयान दिया। इस तरह का गिरावनी बयान को लेके हुए काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी चला रहे हैं। जब बायकॉट गैंग को खुद पता नहीं है कि हम किस मुद्दे को लेकर के पठान को बायकॉट कर रहे हैं, तो फिर वो क्या बायकॉट करेंगे। दरअसल पठान को बायकॉट करने का रीज़न पहले था कि Besharam Rang में भगवा कलर का बिकनी बना था, लेकिन दोस्तों जब सेंसर बोर्ड ने उसे हटाने का सुझाव दिया तो पठान के मेकर्स ने उसे हटा दिया। उसके बाद पठान के बायकॉट वाले को खुद पता नहीं है कि वो किस मुद्दे पर बायकॉट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि फाइनली pathan boycott इसलिए किया जा रहा है कि उसमें शाहरुख खान है और शाहरुख खान एक खान है जिसे कि लोगों को, बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं है और बहुत ज़्यादा लोगों को ये चीज़ हजम नहीं हो पा रहा है, जिसके वजह से पठान का बायकॉट करना ये लोग ज़रूरी समझ रहा है। दरअसल उसके साथ साथ deepikapadukone का भी कुछ स्टेटमेंट दिखाया जा रहा है ये लोग के थ्रू से कि दीपिका ने ये बयान दिया, इससे मूवी नहीं चलेगी और सब बारे में आलतू फालतू बातें बताया जा रहा है। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल सरासर गलत अफवाह है।